नमस्कार, जय माता दी। मैं आचार्य इंद्रदेव वशिष्ठ कालिका धाम ज्योतिष से kundli tv के दर्शकों को बहुत बहुत स्वागत है। बहुत जरूरी उपाय लेके आया हूं आप सबके लिए। बहुत शोध करके, बहुत पढ़ने समझने के बाद जिन उपायों का हमारी जिंदगी में बहुत ज्यादा परिणाम, बहुत जल्दी असर पड़ता है, अक्सर हम लोग उसी उपाय को आप तक पहुंचाया करते हैं। आज हम उपाय करने बताने वाले हैं कर्ज मुक्ति के लिए। हमारे समाज में कई सारे लोग ऐसे हैं, चाहे बैंक से कर्जा हो या फिर कहीं से भी कर्जा ले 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 लेते हैं और फिर उतरता नहीं है। बार बार उतारने की कोशिश करते हैं, धन कहीं से जुड़ता भी है लेकिन किसी और काम में लग जाता है बेवजह, और परेशान रहते हैं। कर्ज दिनों दिन बढ़ता है। कर्ज का होना भी खराब माना जाता है, लेकिन सभी को कहीं ना कहीं किसी न किसी जरूरतों के कारण कर्ज लेना ही पड़ता है। तो अगर आपका कर्जा नहीं उतर रहा है, आप बार बार कोशिश करते हैं फिर भी आप परेशान हैं, कर्ज से मुक्ति नहीं मिल रही है, इस प्रयोग को कीजिएगा और ये उम्मीद रखिए, आप विश्वास रखिए, मैं वादा कर सकता हूं आपसे कि बहुत जल्दी ही आप कर्ज से मुक्ति पाना शुरू हो जाएंगे। दोस्तों, कर्ज से मुक्ति पाना मतलब ये नहीं कि आपने आज उपाय किया और कल आपको कर्ज से मुक्ति मिल गई, ऐसा तो नहीं है। उपाय का मतलब ये होता है कि आपके नए रास्ते खुलते हैं, बिगड़े काम बनते हैं, कुछ साधन ऐसे बनते हैं, कुछ सहयोग ऐसे मिलते हैं अपने आप कि हमारी समस्या हल हो जाती है और हमारा काम बन जाता है। इसीलिए आज हम प्रयोग ये बताने वाले हैं। jyotish shastra में या पुराणों में भी, वेदों में भी, इस ब्रह्मांड में या इस धरती पर जो विद्यमान है, हर वस्तु कहीं ना कहीं प्रभावशाली है अपने आप में। वृक्षों का बहुत महत्व है। इसी तरह से एक वृक्ष है बट वृक्ष, जिसे हम बोड़ भी कहते हैं, बट का पेड़। इस उपाय के लिए आपको बोड़ का पेड़ ढूंढना पड़ेगा। अब करना क्या है, शुक्ल पक्ष के सोमवार वाले दिन शुरुआत करना है इसका। शुक्ल पक्ष को सोमवार को एक लोटे में, एक गड़बी में जल लेना है और उसमें पीसा हुआ थोड़ा सा चावल डालना है और एक चुटकी हल्दी डालनी है और एक चुटकी चीनी डाल लेना है। पीसा चावल, एक चुटकी हल्दी और एक चुटकी चीनी डाल लेना है। चावल को आप रविवार को ही भिगो दें ताकि दूसरे दिन आप आराम से पीस सकें और उस पानी में घोल लीजिए, मिला लीजिए। आपके घर के पास मंदिर में या कहीं भी बट का वृक्ष हो, कम से कम थोड़ा सा बड़ा हो, जितना पुराना हो अच्छा है, लेकिन फिर भी कम से कम सौ पत्ते से ज्यादा या एक हजार पत्ते से ज्यादा लगे हो तो ज्यादा अच्छी बात है। उस सोमवार को प्रारंभ करना है शुक्ल पक्ष के, चांदनी रात जब चलती है, शुक्ल पक्ष के सोमवार को आपने जल चढ़ाना शुरू कर देना है। बट के पेड़ के जल में, जड़ में जल को चढ़ाया करना है। सोमवार से शुरू करना है और ऐसा आप निरंतर कम से कम तिरयालीस दिन तक करेंगे शुरू करना है शुक्ल पक्ष के सोमवार से और तिरालीस दिन तक लगातार करते रहना है। तिरालीस दिन जब पूरे हो जाएं तो चौवालीसवें दिन या पैंतालीसवें दिन जहां आपने जल चढ़ाया है उसी पेड़ के जड़ के पास से थोड़ा सा जड़ उखाड़ लाएं या तोड़ लाएं। उस बोर्ड के, उस बट के जड़ को आप किसी लाल कपड़े में या फिर जैसे भी आपको सुविधा लगे अपने शरीर के साथ बाजू में या कलाई में अपने शरीर के साथ कहीं भी बांध लीजिए। हैरान रह जाएंगे, लेकिन जड़ उखाड़ते हुए भगवान महादेव का ध्यान करना है, बटुकेश्वर भगवान का ध्यान करना है। बट में भगवान शिव का निवास माना जाता है। ऐसी कथाएं शिव पुराण में मिलती हैं। ब्रह्मा जी के झूठ के कारण भगवान शिव ने ब्रह्मा जी का सर काटा था, तो उसी के सर से इस वृक्ष की उत्पत्ति हुई थी। लेकिन महादेव ने आशीर्वाद दिया था, इस वृक्ष में हमारा ही निवास माना जाएगा, जो बट वृक्ष के पास आकर अपनी मनोकामना या अरदास करेगा, पूजन करेगा, उसके हर मनोकामना सिद्ध होंगे। तो कर्ज मुक्ति के लिए ये वाला प्रयोग आपने करना है। आप देखेंगे बहुत जल्दी ही आपके काम बनने शुरू हो जाएंगे, अर्निंग अच्छी हो जाने, कोई ना कोई सपोर्ट दोस्त का, मित्र का, समाज में लोगों का या कारोबार में भी सपोर्ट मिलना शुरू हो जाएगा, तो अर्निंग अच्छी हो जाएगी, तो कर्ज मुक्त हो जाएंगे आप। इस प्रयोग को जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।